नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical gardening with Abhi में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमें पौधों को खाद कब, कैसे और कितना देना चाहिए, क्योंकि दोस्तों कई सारे क्वेश्चन मेरे पास आए हैं कि अच्छे से पौधों को फीड कराने के बाद, Composting करते रहने के बावजूद भी पौधों में ग्रोथ ना के बराबर है, या पौधा मर रहा है, या फिर उसकी ग्रोथ पूरी तरह से रुकी हुई है, फ्लावरिंग और फ्रूटिंग नहीं आ रही है। तो कई बार दोस्तों हम आ, सब कुछ सारी केयर करते हैं, फिर भी हमारे पौधे में कोई ग्रोथ नहीं आती है या फिर पौधे की ग्रोथ रुक जाती है। तो इसके पीछे का रीज़न यही है कि हम Composting जो कर रहे हैं उसका तरीका क्या है, क्योंकि किसी भी चीज़ को अगर सही तरीके से ना किया जाए तो उसका जो पॉजिटिव इफेक्ट होता है वो निगेटिव में बदल जाता है। तो किसी भी चीज़ से फ़ायदा लेने के लिए ज़रूरी है कि उसको प्रॉपर वे में सही तरीके से किया जाए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में डिटेल में बात करेंगे कि पौधे में कब, कैसे और कितनी खाद मात्रा में खाद किस तरीके से देनी चाहिए। तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा, कोई भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि अधूरी जानकारी ज़्यादा खतरनाक होती है। तो दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलती रहे। तो मैं दोस्तों बताता हूँ आपको आ, क्या होता है कि हम गार्डनिंग तो कर रहे होते हैं पर सारी चीज़ें हमें पता नहीं होती, करते करते सीखते हैं हम। कुछ चीज़ें सही होती हैं, कुछ गलत होती हैं, उसी से हमें एक्सपीरियंस होता है और हम आगे उन चीज़ों को सीख जाते हैं। तो मैंने जो एक्सपीरियंस किया है या फिर मैंने अभी तक के अपने गार्डनिंग के करीब तीन साल, साढ़े तीन साल से मैं गार्डनिंग कर रहा हूँ और मैंने अच्छी गार्डनिंग करी हुई है और अच्छी खासी मैंने छत पे मैं दिखाऊँ आपको कि ढेर सारी सब्जियाँ और फल वाले पौधे लगा रखे हैं और सब अच्छे से मुझे फ्लावरिंग और फ्रूटिंग मिल रही है। तो दोस्तों मैं आपको आपके साथ वही अपना तरीका शेयर करना चाहता हूं कि मैं कैसे करता हूं, किस प्रकार से। ये देखिए आपको मिर्च दिख रही होंगी ढेर सारी, तो कुछ हरी हैं और कुछ लाल हो चुकी हैं। तो कैसे करना होता है, किस प्रकार से हमें इसमें Composting करनी है, क्या समय है Composting करने का। ये देखिए ये सब पूरा पौधा मिर्च से भरा पड़ा है। तो दोस्तों मैं पहली चीज़ आपको बताऊं कि कभी भी आप Composting करते हैं तो Composting करने से पहले जो मेन चीज़ होती है वो होती है कि Composting करने से पहले आपकी मिट्टी जो गमले की है वो बहुत अच्छे से ड्राई ना हो। ये देखिए ये मिट्टी आपको ड्राई दिख रही है, काफ़ी अच्छी ड्राई है। तो पूरी तरह से ड्राई या पूरी तरह से अगर मिट्टी नम है तो उसमें आपको Composting नहीं करनी है। कहने का मतलब है कि अगर कल आपको Composting करनी है तो आज आप अपने पौधों में, गमलों में वाटरिंग कर दीजिए और फिर कल जब उसमें मॉइस्चर बना रहे, वो पूरी तरह से मिट्टी गीली ना रहे, तब उसमें आप Composting करिए। ये पहला रूल है Composting करने का। अब दूसरी बात कि जो इस समय टेम्परेचर चल रहा है दोस्तों, 40-45 डिग्री के आसपास का टेम्परेचर चल रहा है, तो हमें Composting जो करने का समय है, कैसे करनी है ये तो हमने बता दिया, कब करनी है तो जो Composting हमें करनी है वो करनी है या तो मॉर्निंग में या इवनिंग में, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो Composting हम करते हैं अपने पौधों में वो काफ़ी गर्म होती है। जैसे काउडंग कंपोस्ट हुआ या Vermi compost हुआ, तो हम Composting करते हैं वो काफ़ी गर्म होती है और चूँकि दोपहर में काफ़ी धूप होती है और मिट्टी काफ़ी गर्म रहती है, तो उसमें जब Composting हम ऐड करते हैं तो वो और ज़्यादा गर्म हो जाती है। तो जो पौधों की रूट्स होती हैं वो उस गर्मी की वजह से झुलसने लगती हैं, ख़राब होने लगती हैं। तो हमें Composting करनी है या तो मॉर्निंग या इवनिंग में। तो ये समय है कि आपको मॉर्निंग या इवनिंग में ही Composting करनी चाहिए। ये दूसरी चीज़ हो गई। अब तीसरी बात दोस्तों मैं बताऊं कि कब Composting कितने गैप में करनी चाहिए। तो Composting दोस्तों मेरे हिसाब से करीब 20 दिन के 20 दिन के अंतराल में आपको Composting ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि पौधों की नीड होती है और हम लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ गार्डनिंग करते हैं। छोटे छोटे ग्रो बैग्स में हम गार्डनिंग करते हैं। आप इस ग्रो बैग की साइज़ देखिए, करीब 12 इंच की इसकी हाइट है और 12 इंच में मैंने देखिए इतने सारे मिर्च के पौधे लगे हुए हैं। तो आपको खुद समझ में आनी चाहिए चीज़ें कि कितने न्यूट्रिएंट्स इसमें मौजूद होंगे, माइक्रो एलिमेंट्स इसमें होंगे कि ये पौधा उससे सर्वाइव करता रहे। तो जब पौधे उसे एब्जॉर्ब कर लेते हैं सारे न्यूट्रिएंट्स, तो सारे पौधे रूट्स चारों तरफ फैल जाती हैं और मिट्टी में न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है। तो उससे क्या होता है कि फिर जो अब पौधे की ग्रोथ रुकनी स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि उसमें न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाते, तो हमें उसे टाइम टू टाइम ऐड करना रहता है। तो मेरे हिसाब से करीब 20 दिन में आपको, 20 दिन के अंतराल में, अगर 20 दिन में नहीं कर पाते तो महीने में एक बार ज़रूर आपको Composting करनी चाहिए। मैं दोस्तों बीच में रोक रहा हूँ, ये बड़ा प्यारा सा कबूतर मुझे दिख गया मेरे टेरेस पे बैठा हुआ वाइट कलर का, मैंने सोचा आप लोगों को भी दिखा दिया जाए। तो ऐसे आ, ये इनका भी एक घरौंदा सा बन जाता है, काफ़ी हरी भरी छत अगर है तो पक्षियाँ इस पे आके आकर्षित होके यहाँ ही रुकते हैं, तो ये भी काफ़ी अच्छा लगता है हमें। तो दोस्तों ये तीसरी चीज़ हो गई कि Composting कितने टाइम के बाद करनी चाहिए। ये दिखाऊं मैं आपको, ये मेरा बैंगन का पौधा है और आप देखिए इसमें ढेर सारी नई ग्रोथ है। ये मेरा पिछले साल का पौधा है जो कि मैंने पिछली एक वीडियो में दिखाया भी था आप सभी को। तो इसमें देखिए ये नई ग्रोथ है, इसमें Composting करने के बाद ये ग्रोथ दिख रही है और देखिए ढेर सारी ग्रोथ है, काफ़ी हरा भरा ये पौधा हो गया है और कुछ में अभी फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई, मैं दिखा पाऊँ अगर दिख रहा हो तो। तो Composting कब करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए और कितने टाइम के बाद करनी चाहिए, ये तो हो गया तीन टॉपिक। अब एक मैं एक्स्ट्रा टॉपिक आपको बता दूं कि Composting करने का जो तरीका होता है वो क्या होता है। तो दोस्तों अगर आप ड्राई कंपोस्ट करते हैं, वैसे तो मैं प्रेफर करता हूं गर्मियों में लिक्विड कंपोस्ट यूज करना, जो कि आप काउडंग कंपोस्ट बना सकते हैं या फिर Sarso Khali से बना सकते हैं या फिर बनाना पील, ऑनियन पील, प्याज के छिलके से, किसी भी तरह से आप लिक्विड कंपोस्ट बना के यूज कीजिए, वो ज़्यादा अच्छा होता है, तरल होता है, वो ठंडी होती है, तो पौधों को जो है काफ़ी उससे फ़ायदा मिलता है। लेकिन अगर आप ड्राई कंपोस्ट यूज कर रहे हैं तो उसके लिए आपको करना क्या होता है कि जो पौधे की मिट्टी है गमले की, उसको करीब दो से तीन इंच की मिट्टी आप साइड से निकाल लीजिए और जो फीडर रूट्स दिखाई देने लग जाते हैं तो वहाँ पे आप कंपोस्ट डालकर वापस मिट्टी से उसे कवर कर दीजिए और फिर उसमें हल्की वाटरिंग कर दीजिए। तो इस प्रकार से अगर आप Composting करते हैं तो जो आपकी कंपोस्ट है वो डायरेक्ट रूट्स के पास रहेंगी और उससे पौधा जल्दी से जल्दी न्यूट्रिएंट्स खींचता है और फिर पौधे में ग्रोथ आपको देखने को मिलती है। तो ये कुछ तरीके हैं दोस्तों कि लगातार Composting करने के बाद, अच्छे से गार्डन की केयर करने के बाद भी आपके पौधे में अगर ग्रोथ नहीं आ रही है, ग्रोथ रुकी हुई है, तो ये कुछ उसके रीजंस हैं और ये तरीका है कि आप इस तरह से अगर Composting करेंगे, इस तरह से पौधों को देखेंगे, उनकी देख रेख करेंगे, तो आपके पौधे में भी अच्छी ग्रोथ होगी और आपके पौधे भी इस तरह से देखिए आपका छत भी हरा भरा दिखाई देगा। तो दोस्तों अगर जानकारी पसंद आई हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अगर कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।